नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, एक बहुत बड़ी भारी समस्या है और वो समस्या क्या है, हर व्यक्ति गृह प्रवेश का मुहूर्त तो पूछता है और जब उनको कोई भी ज्योतिषी मुहूर्त बताता है तो उनके मन में एक आशंका रहती है और वो आशंका ये है कि हम गृह प्रवेश में सबसे पहला त्यौहार दीपावली मनाएं या होली मनाएं, कौन सा शुभ रहेगा। तो उसके लिए हम आपको जानकारी देने का प्रयास करते हैं। देखिए, बारह महीने भगवान ने सब श्रेष्ठ ही बनाए हैं, लेकिन बारह महीने में एक तो चैत्र का महीना जो तेरह अप्रैल से, चैत्र का महीना तेरह मार्च से लेकर के और चौदह अप्रैल तक जिसको खरमास कहा जाता है, पंद्रह दिसंबर से लेकर के चौदह जनवरी तक जिसको खरमास कहा जाता है, इनमें तो होता ही नहीं है। फिर अश्विन में अगर देखते हैं तो पंद्रह दिन अश्विन के चले जाते हैं, अर्थात श्राद्ध पक्ष जो है चला जाता है। कभी भी शुक्र अस्त होता है, गुरु अस्त होता है तो उस समय पर भी गृह प्रवेश नहीं होते। बाकी मुख्यतः गृह प्रवेश जो है देव सोने पर बंद हो जाते हैं, देव उठने पर गृह प्रवेश के मुहूर्त प्रारंभ होते हैं। वैसे आप सामान्य मुहूर्त, अगर कोई पुराना घर है, जीर्ण गृह प्रवेश के मुहूर्त आपको अगस्त में भी मिल जाएंगे, सितंबर में भी मिल जाएंगे, अक्टूबर में भी मिल जाएंगे। लेकिन नया घर अगर आपने बनाया है तो वो आप मुहूर्त के अनुसार ही उसके अंदर गृह प्रवेश करें। देव उठानी एकादशी जब आ जाती है तो देवोत्थानी एकादशी भी उसको कहते हैं, देव प्रबोधनी एकादशी भी उसको कहते हैं, तो वहाँ से जो है मुहूर्त प्रारंभ होते हैं। अब लोगों की धारणा ये है जी हम तो सबसे पहले हम जो है गृह प्रवेश में दिवाली से पहले पहले करेंगे, जो हमारे घर में दीपावली पहले पहले आई। तो ऐसी बातें ना तो किसी शास्त्र में हैं, ना कहीं पर हमने पढ़ा, लेकिन किंवदंती है। किसी ने किसी को कहा, किसी ने किसी को कहा, किसी ने किसी को कहा, भाई हम तो जो है दिवाली से पहले मुहूर्त करेंगे। अरे भले आदमी, दीपावली से पहले जो है सूर्य नीच का होता है और नीच के सूर्य के अंदर गृह प्रवेश नहीं हो सकता। कोई कहते हैं हम तो नवरात्रों में कर लेंगे, नवरात्रे भी अश्विन में आते हैं और नवरात्रों के अंदर भी कभी-कभी सूर्य नीच का रहता है, लेकिन नवरात्रों के अंदर केवल दुर्गा पूजा के लिए नवरात्रे श्रेष्ठ कहे जाते हैं, लेकिन गृह प्रवेश के लिए वो श्रेष्ठ नहीं होते। तो फिर कब करें?
अगर हम ये जो है टाइम छोड़ देते हैं तो आप बैसाख में करो, ज्येष्ठ में करो, आषाढ़ में करो, ये तीन महीने जो हैं वहाँ पर माने गए हैं। और इसके अलावा जो सबसे श्रेष्ठ मुहूर्त होता है वो माघ का होता है। और माघ कब आता है? दीपावली के बाद आता है। माघे अर्थ लाभाय, माघ के महीने में धन की ला, धन का लाभ होता है। माघ महीने माघ महीने में अगर गृह प्रवेश करते हैं तो उस घर के अंदर धनागम के रास्ते स्वतः बनते रहते हैं। तो बताइए कहाँ बुरा हुआ? उसके बाद तो होली ही आएगी। और फाल्गुने अर्थपुत्रंच, धन और पुत्र दोनों उसके अंदर प्राप्त होते हैं। तो बताइए फागुन कैसे बुरा हुआ? हाँ, होली से पहले के जो आठ दिन हैं वो जरूर निषिद्ध होते हैं। उसके अंदर कोई भी मुहूर्त, कोई भी शुभ कार्य, चाहे विवाह है, griha pravesh है, नींव लगाना है या कोई दुकान खोलना है, किसी भी प्रकार संस्थान का, व्यापार का कोई भी मुहूर्त है, वो निषिद्ध रहते हैं। लेकिन वो कब? फाल्गुन शुक्ला अष्टमी से पूर्णमासी तक, होलिका दहन तक वो बंद रहते हैं। बाकी griha pravesh जब भी करना हो, अब होली के बाद अगर करोगे तो चैत्र में नहीं कर सकते, फिर बैसाख, जेठ, आषाढ़ में करोगे। और अगर वहाँ पर करोगे तो आपको जो है होली भी निकल गई और दीपावली सबसे पहला मुहूर्त होगा। लेकिन ये हमारी अज्ञानता है। आपने किसी से सुन लिया कि पहला त्यौहार जो है होली हो, दीपावली होनी चाहिए, ऐसा नहीं है। शास्त्र कहीं भी आज्ञा नहीं देता। तो आपको मुहूर्त किसी दैवज्ञ से पूछ करके, ज्योतिषी से पूछ करके करना चाहिए। ये नहीं है कि किसी से सुन लिया कि हमें दिवाली से पहले ही हमें घर गृह प्रवेश करना है। हो सकता है इससे कोई आपको गलत मुहूर्त मिल जाए और आपका जो है सारा किया कराया जो है वो पानी में चला जाए। इसलिए आपको griha pravesh सदा शुभ मुहूर्तों के अनुसार करने चाहिए और माघ और फागुन सबसे श्रेष्ठ होता है। ये जानकारी मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कोई भी मुहूर्त है, जन्मपत्री दिखाना है, कोई वास्तु का कार्य है या कोई भी समस्या है, उन सारी समस्याओं का समाधान आपको जो है प्राप्त हो सकता है। कार्यालय की सेवाएं जो है अर्पण करके और कार्यालय से जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 7838898421। हमारी website है www.Shree Vashishth dot com।